नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे फ्लोटिंग सिटी, यानी कि धरती ही नहीं समुद्र में भी बसेंगे इंसान। पैंसठ हजार करोड़ में बनेगा कछुए जैसा शहर, रहेंगे लगभग साठ हजार लोग। जी हाँ, terayatch पानी पर तैरने वाली दुनिया की सबसे बड़ी संरचना है, जिसे एक सऊदी अरब में बनाया जाएगा। या इस स्ट्रक्चर में एक भारी भरकम बजट खर्च किया जाएगा। पेंगियोस के डिजाइनर लेजारिनी इसमें आठ बिलियन डॉलर यानी कि पैंसठ हजार करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान लगाया है। सऊदी अरब की terayatch का आकार कछुए के आकार जैसा है, लेकिन आकार काफी बड़ा होगा। फ्लोटिंग सिटी निर्माताओं का कहना यह है कि 1800 फीट लंबा और 2000 फीट चौड़ी होगी। पेंजिया की याद में फ्लोटिंग सिटी की नाम। विशालकाय नाव का नाम पेंजिया के नाम पर रखा गया है। कहा जाता है कि ये नाव लगभग 200 मिलियन से 335 मिलियन वर्ष पहले अस्तित्व में थी। नाव पेंजिया की कल्पना के आधार पर ही तैयार किया गया है, लेकिन इस समुद्री तूफानों से लड़ने की विशेष क्षमता के साथ विकसित किया जाएगा। साठ हजार लोगों के रहने की क्षमता। सऊदी अरब की प्रस्तावित terayatch विशाल आकार के साथ अधिक क्षमता वाली भी होगी। ये एक साथ साठ हजार लोगों का भार सह सकेगी। इसके लिए एक भारी भरकम बजट भी खर्च किया जाएगा। अनुमान लगाया जा रहा है कि इसमें करीब पैंसठ हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। दरअसल terayatch शब्द उन जहाजों के लिए प्रयोग किया जाता है जो सुपर, मेगा और गीगा नौकाओं से बड़े हैं। किंग अब्दुल्ला पोर्ट पर बनेगा शहर। इतनी बड़ी संरचना बनाने के लिए डिजाइनरों को एक विशेष स्थान की आवश्यकता होगी। सऊदी अरब में इसके लिए किंग अब्दुल्ला पोर्ट को प्रस्तावित किया गया है। इसके निर्माण की प्रक्रिया शुरू होने से पहले लगभग एक वर्ग किलोमीटर समुद्र में एक गोलाकार बांध बनाने की आवश्यकता होगी। सोशल मीडिया यूजर्स ने उठाए सवाल। terayatch को लेकर सोशल मीडिया यूजर्स ने बड़ी जिज्ञासा व्यक्त की है। आप लेजारिनी द्वारा उनके यूट्यूब पर।